बताने जा रहा हूँ बहुत ही एक नया तरीका प्रोटेस्ट करने का जिसको इल्लीगल भी नहीं बोल सकती सरकार के भई तुम इल्लीगल काम कर रहे हो तो कि वो तो एसमर एक्ट चल रहे हैं देखा जायते हैं हिट एंड रण को लेकर एक बहुत बड़ा कनून लेकर आई कि अधर सरकार और जिसको लेकर पूरे देश में जो ड्राइवर हैं उन्होंने खास करके कमर्शल काडियों के ड्राइवर उन्होंने बहुत-बड़ा प्रोटेस्ट किया उसके बादेश्ट हुई उस सब को लेकर हालांके सरकार की तरफ से ये promise हो गया कि उसको नहीं implement किया जाएगा लेकिन वो तो खैर आने वाले दिनों में पता चलेगा कि वो implement होता है या नहीं लेकिन आज की इस ground report में मैं आपको एक बड़े नए तरह के प्रोटेस्ट जो ड्राइवर्स की तरफ से किया जा रहा है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ बहुत ही नया तरीका प्रोटैस्ट करने का आप इसे सहमत है या नहीं वो भी बताईएगा लेकिन पहले मैं आपको बताता हूँ कि यह pro wars किया जा रहा है और कहां पर किया जा रहा है और किस तरीके से किया जा रहा है तो आए शुरू करते हैं आज की यह खास ग्राउंड रिपोर्ट मैं हो मनंदर सेग और आप देख रहे हैं ट्रांस्पूर्ट टीवी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यहां पर बता दूँ के हर गाड़ी जो कमर्शल गाड़ी है देश में उसको एक बीमा कराना होता है अपनी गाड़ी का और ये बहुत जरूरी है कि ऐसे लोगों से बीमा करा हैं जो समझदार हैं जो सारी जानकारी रखते हैं और जैनलन लोग हैं हमारी कमपनी ट्रांसपूर्ट के जो ड्राइवर और कंड़क्टर्स हैं उनके दौरा असल में हुआ ये है कि पहले तो प्रोटेस्ट शुरू हुए हिट एंड रान वाला जो केस आया जो केंदर सरकार ने कनून लेकर प्रोटेस्ट शुरू हुआ लेकिन उसके बाद इस पंजाब के अंदर खास करके इस कई उनको लगता है कि बहुत चोटी-चोटी चीजों पर नौकरी से निकाल दिया जाता है वो बंद होना चाहिए और कच्छे मुलाजम जो है उनको पक्का करना चाहिए तो इस तरह के उनकी कई मांगे है और एक और मांग उनकी क्या है कि कई बार हमें पकड़ा जाता है कि हम चोरी करते हैं चोरी कैसे करते हैं कि सवारी बैठी है जैसे इंस्पेक्टर आता है कहीं पर बस को रोका जाता है और इंस्पेक्टर सारी बस की जो सवारियां है उसकी टिकेट चेक करता है तो जिसके पास भी टिकेट नहीं मिली तो यह माना जाता है कि यह कंडुक्टर ने पिछे जाल पर होते हैं चट पर आज इतना जादा तो नहीं सावारी बची है लेकिन फिर भी वह उनका कहना है कि बहुत जादा ओवरलोड होता है तो हमें कई बर टाइम नहीं मिलता तो इतनी देर में कई बर इंस्पेक्शन हो जाती है तो उस केस में हमारी जो है नौकरी प पंजाब के अंदर के बस के अनदर 50 seco ओतीए तो 52 जो पानुवे शीटे हैं उतनी ही सवारी बिठाई जाएगी एक ड्राइवर के स्वेक्शिट होती है उसके लावा जितनी सीट से उतनी ही सवारी बिठाई उसके बाद जितने मर्जी लोग बाहर खड़े रहें बस में आना चाहें उनको अंदर एंट्री नहीं दी जा रही है ड्राइवर करेक्टर के दौरा वह कहते हैं कि वैसे भी कानूनन ओवर्लोडिंग नहीं कर सकते हैं तो कनून के खिलाफ तो वह जा नहीं रहें तो एस पर अगर सवारियां खड़ी हैं तो वह अवर्लोडिंग है और खुद कभी हो सकता है कि वहां पर ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने कोई ब्यान दिया पीछे के ओवर्लोडिंग नहीं अलाओ की जाएगी तो उन्हों ने उस पात को भी ले लिया इसके अंदर कि खुद जब ट्र सच में होता है बसों के अंदर मालीजिए खास करके जो सुबह की बसे जिसमें लोग आफिस जाते हैं और शाम की बसे जब आपस आते हैं तो उस टाइम लोग बाहर खड़े रहे और लडाईयां हुई बहुत जादा जो पेसिंजर है उनकी ड्राइवर कनेक्टर के साथ के बहुत जादा जगाओं पर इसको लेकर मारपीट पर तक बात आ गई लेकिन जो ड्राइवर कनेक्टर हैं अपनी बात पर अड़े रहें इसके बाद जो दो बड़ी संस्था हैं सरकारी पंजाब के अंदर वियार टीसी और पंजाब रोड रोड़ उसके जो सीनियर मोस्ट अधिकारी हैं ट्रांसपर्ट बभाग के अधिकारी उनकी मीटिंग बेरा हुई तो उसमें यह हुआ कि आपकी मुख्यमंत्री जी से बात कराई जाएगी तब तक आपने प्रोटेस्ट को थोड़ा आप सिस्पेंड कर दें लेकिन हुआ यह कि उन्हों ने बोला कि हम ऐसा करेंगे कि सुबह वाला जो रूट है टाइम है और जो शाम वाले टा है वह मीटिंग भी एक दो बार नहीं हुई है बताया जा रहा है कि टाइम देकर वह मीटिंग कैंसल होगी सीम के साथ तो अभी वह प्रोटेस्ट इसलिए यह पंजाब के अंदर चल रहा है कि 52 सीट्स के ऊपर जो सवारियों को नहीं बढ़ाया जा रहा है जब किसी को खड भी हो गया उपर तो 20,000 रपे का जरुबाना हो जाता है कम से कम और उसके उपर टन के हिसाब से तो लेकिन बसों में तो ऐसा नहीं होता चाहिए प्राइवेट और सरकारियों कितने लोग खड़े रहते हैं तो वह हमारे देश में कभी बात नहीं होती आटो रिक्षा देख और यह भी उनकी डिबांड है कि और जादा बसे जो सरकारी है वो चलाई जाए पंजाब में कम हैं और बसों की हालत खसता है और अच्छा उनकों किया जाए यह उनकी सारी मांगों में शामिल है तुसी एह प्यास वारिया शिस्टम कर देता लोग का नूं इदे बच काभी की दिकता क्रेशनिया और यह इदे बाराजगा एक्स्प्लेयन करो सरकार ीवरें परे सरकार की चान तुसीज्ब जो ऐसे सी मुझके परगरम सब्सेबर नहीं में ओल्ड़ें चो घे लिद यो कॉई जानता प्रेशान नी हो रही, जानता दे पले वास्ते कीता हैं पंजाब दे लोग जो खुजणखवर हो रहे सी बसां जन्बियां अलंभियां लहें भी आज यागां लढ़ें लटक बारियां जान्दे सी एक्सी रेंट्रव खत्रें बने होते पाला कर werde लेखंगेल अनखितिका क्यां आपज समाघूलक का राकी अनख ह स्विजाल हो दोला करें सब्हुर्म हो! एक गालता नेजमा दे वरोद्दा सो असी भी सोचे है के हांजी पंजाब दी जानता जदो सानू पे कर रही है असी बगैदा बपाग नू साड़े नू इनकम आ रही है ता जानता नू सफर सू उल्त भी पूरी है जड़ी वदियां तरीके नल होनी चाही दिया ते नमियां बसाइं जड़ियां ओ बपाग वीच पेणियां चाही दिया सो असी अपनी जदेवन दी वल्लों बपाग कोड़ 10,000 नमी सरकारी वास दी डमाड कीती है पंजाब रूडवेज पानवास दे पी आटी सी दे वेच दासे जार नमी बास सानू दो ताँ जो असी पंजाब दी जानता नू वदिया सफर दूलता जड़ी ओ दे सकी जड़ा सिस्टम केंदा सरकार केंदी भी असी अन्ने मुलाजम पक्के कर देते क्या तुसी पक्के नहीं होया ज़ता क्थो बताले अन्दा था क्या हाई तक तो डिवा कुछ लागू होया इन्हीं इदे बड़े एकस्पेन करो जा मैं कहना सरकारां कांगरस दी भी पिछे चलगी चैनी साथ ने फ्लेक्स लाते खंबे आते बहुत बड़े बड़े शती हजार मलाजम रेगुलर करता पर मैं नहीं कह अन्यचार पर्ति करें कंद्र माइस होदे बेच मेनु करता गजा रादा दयो पकवांतमान साव कनमेस और पर तके में कजा रहा होगा है मैं कहना जी साधियां तब कहां सतारा स्थारा है यार पे याजी किड़ी कवडी तनका है असी 16 16 के अटे डूटियां करते जी एक बदा रुको जी रुको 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 सरकार तक हैं दी 80 80 है यार लख लख रभी तरहाँ थोटीयां मलाजमानियां रोड़ वेज दा बेच्चे क्या चूट बोलती सरकार मैं खा जीना नहीं 80 ही जार है जी ओधा काम भी देख लेओ किना कर दे यार ले एक जड़ा कच्छा काम है ओ तेरा तेरा चौदा चौदा केंटे डूटी कर रहे हैं जी दिन रात डूटीयां कर दे हैं सड़े ते जे एक्सीडेंट भी हो जाता है न तुसी चौदा चौदा केंट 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 कर रहे हो मैं खा जी आठा केंट यासी डूटी दा सानुक है ही नहीं बढ़ता जे रोडबे दे वेच ओवर टैम दे रहे हैं तो ओवर टैम किसे एक प्राणे बंदे नूँ 500 पीया केंट ते जिड़ा ठेक्के आला है उन्हों कि अधिक प्राणे बेचे मलाजमानी काट है ता तो तुसी ओवर टैम ते 14 14 15 15 15 साड़े कोड कंडीशनाल लाए होई रपूटा करके जड़े कर बठाली होई बरकर है कट तो कट ओह यार 1500 बरकर कर बैठा बसादी काट है साड़े कोड बेडा दखालो थोड़े कोड़े करने दी भी अगर आसी दो शुटियां लेनियां होना तासी बहुत ओखे होके शुटियां लेते जी तो अधियां बसा दी ना प्रोपर सभाई हों दी ना तो अधियां बसा देखियां ही रोड दे उते ते नहीं तो तियां में हों दियां चंगी तरह जे स्टाप दी काट ह प्रफ़ाइब दारे देवेच बाशिंग बॉए कट तो कट दादस पंदरां पंदरां चाहिए जिते सोग डीदा फलीट चल रहा है उते कट तो कट दास जाब पंदरां बाशिंग बॉएबी नाल सीपर चाहिए ने और एस ता में थे ड्रेवर कनेक्टर आप ता गड़िया मैंक जिनाब हो यह लेटर पह्ताह समय दिया ना दाधम काट ही घटव ने हुना ना ते रही जरीा और ऊमे ड दामीग रही है जैक कोड ले लेंड यां सी ले लेंड था इंजन बज जानता सी टाड़ा दी गटी दी सिर्फ एस सर बस सब्सक्राइब और सब्सक्राइब आगे सब्सक्राइब गए घ्राइब करके पंद्र पंधरया या पूरियां मंगा उन्हें बैठ के टेबल टोप नहीं कर सकते तुसी गाले करी के हर्टाणा इकदी मंगतों बाद असी उठालें दे ओदे पेली चक्कर के असी जदों भी हर्टाण कर दे या मीटिंग च सानू प्रोसा देता जाना ता सरकार मलों के हांची थोड़ी आझ चीजा एक नीदरीकन्वसी मन लांगे पहली जाला मीटिंग प्रोसा देता जाना का तुसी हर्टाण चक दोज यहुट जी ऑन दो मीटे पाके किती हैं ते दूजी काल हर्टार का नी क्या होता है इस प्रोटेस्ट काने वाले दिनों में आपको अपडेट करेंगे लेकिन आपको क्या लगता है कि इस तरीके का ठीक लगा एज रण नीती आपको कैसा लगा कि जो ड्राइवर कंडुक्टर्स ने यहां पर पंजाब में अडॉप्ट करी इसको लेकर गया आपकी क्या रहे है जुरूर बताये कमेंट सेक्शन में ट्रांस्पोर्ट टीवी को देखने के लिए बहुत बशुक्रिया